Example three, so that any positive integer is of the form 3q और 3q plus one और 3q plus two for some integer q। पहले हम क्वेश्चन को समझ लेते हैं, फिर प्रूव करेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि हमें ये शो करना है कि कोई भी positive integer, तो कोई भी positive integer कैसा होता है? Positive integer का मतलब ये है natural numbers, natural numbers 1 2 3, ये सारे नंबर्स को बोलते हैं positive integers. कहाँ तक? इन्फिनाइट तक। तो ये कह रहा है कि इन positive integers को, ठीक है, एक्सप्रेस किया जा सकता है is of the form. इनका जो फॉर्म होता है वो या तो थ्री क्यू के फॉर्म का हो सकता है, या थ्री क्यू प्लस वन के फॉर्म का हो सकता है, या थ्री क्यू प्लस टू के फॉर्म का हो सकता है। मतलब क्या कह रहा है? कह रहा है कि इनमें से कोई भी नंबर यदि आप लोगे तो उस नंबर को या तो थ्री इंटू समथिंग के फॉर्म में, या फिर three into something plus one के फॉर्म में, या three into something plus two के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो थोड़ा सा देखते हैं सच में इनको रख कर यहाँ पर कि क्या सच में हम एक्सप्रेस कर पा रहे हैं। जैसे कि वन, वन को लिख सकते हैं हम three into zero plus one. देखिए वन आ गया, मतलब three into Q plus one, मतलब इस फॉर्म में रिप्रेजेंट हो गया जी वन, है कि नहीं? तो इस तरह का फॉर्म आ गया ना। मैंने तीनों नहीं आएगा, एक के लिए केवल एक ही रहेगा, क्योंकि यहाँ पे लगाया है और। और का मतलब होता है कि इन तीनों में से कोई एक होगा जो उस फॉर्म का होगा नंबर। जैसे हम टू लेते हैं, टू को लिख सकते हैं three into zero plus two. यहाँ पर क्यू क्या है? यहाँ पर क्यू है जीरो। अब यदि हम थ्री लेते हैं, थ्री को स्पेस करते हैं तो three into one, three Q के फॉर्म का हो गया थ्री क्यू प्लस जीरो, यहाँ पर ले लेंगे जीरो, मतलब कि यहाँ पर क्यू की वैल्यू क्या है? वन है। फोर को यदि एक्सप्रेस करना होगा तो three into one plus one. तो कोई भी नंबर ले लीजिए, हम ये छोटे नंबर्स को नहीं देख रहे हैं, हम बड़े नंबर्स भी ले सकते हैं। जैसे हंड्रेड, हंड्रेड को यदि हम करेंगे तो मिलेगा three into thirty three plus one. तो यहाँ पर क्यू क्या है? क्यू की वैल्यू है थर्टी थ्री। यदि हम और भी बड़े नंबर ले लें, जैसे कि let suppose two thousand one hundred seventy six, okay, तो यदि हम इसको एक्सप्रेस करेंगे तो मिलेगा थ्री इंटू थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री टू जा सिक्स एंड वन सिक्सटीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन प्लस वन, है कि नहीं? देखिए ऐसे three into Q plus one, मतलब कि ये वाला फॉर्म आ गया इस नंबर के लिए। तो कोई भी positive integer लोगे तो उसको आप इन तीनों में से किसी एक के फॉर्म में जरूर एक्सप्रेस कर लोगे, जरूर को, कोई ना कोई इन तीनों में से एक फॉर्म होगा ही होगा। अब इसी को हमें शो करना है, इसी को हमको प्रूव करना है। तो प्रूव करना बड़ी आसान है, चलिए अब प्रूव करते हैं। प्रूव करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक positive integer लेना पड़ेगा, क्योंकि हमें शो करना है कि एक positive integer इन तीनों में से किसी एक के फॉर्म की है। तो हम पहले सपोज कर लेंगे Let n be any positive integer. यदि एन एक एन कोई भी पॉजिटिव इंटीजर है तो by Euclid's division lemma, Euclid एक मैथमेटिशियन थे जिन्होंने डिवीजन लेमा दिया और इसमें यह बताया कि यदि एन आपके पास कोई एक पॉजिटिव इंटीजर होगा और उस एन को, उस एन को यदि आप थ्री से डिवाइड करोगे तो एक कोशेंट बचेगा क्यू और हमेशा एक रिमाइंडर आएगा। हम लिख सकते हैं यहाँ पर कि on dividing n by three, देखिए एन को यदि हम थ्री से डिवाइड करते हैं तो हमें मिलेगा, यहाँ देखिए दिखाया हूँ मैं, यूक्लिड ने ये बताया कि यदि हम एन को डिवाइड करते हैं थ्री से तो हमें एन को ऐसे लिख सकते हैं, हम एन को three into Q plus R, और उन्होंने ये भी बताया कि आर की वैल्यू जो है हमेशा लेस देन थ्री होगी, मतलब जो डिवाइजर होगा उससे लेस होगा but greater equal to zero होगा, मतलब जीरो के बराबर हो सकता है या उससे बड़ा होगा। तो यूक्लिड ने ये बताया था और यूक्लिड के इसी रूल से हम कह सकते हैं कि किसी भी इंटीजर को, एन क्या है, कोई भी पॉजिटिव इंटीजर है, है ना, एन यदि कोई पॉजिटिव इंटीजर है तो उसको three into something plus R के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं, लेकिन आर की वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो और थ्री के बीच में। यहीं पर तो असली बात है। देखिए यदि, यदि आर की वैल्यू जीरो और थ्री के बीच में कोई भी होनी चाहिए, मतलब थ्री से लेस होना चाहिए, तो आर की वैल्यू ले सकते हैं या तो जीरो या वन या टू। यदि हम आर की वैल्यू जीरो लेंगे तो एन का जो फॉर्म होगा वो कैसा आएगा, तो possible forms of n in this case, possible forms of n will be, n का जो पॉसिबल फॉर्म होगा इस केस में, है ना, जब थ्री से डिवाइड करते हैं तब क्या होगा, एन की वैल्यू थ्री क्यू होगी when r is zero, N की value three Q plus one होगा when r is one, N की value three Q plus two होगी when r is two. मतलब कि रिमाइंडर जीरो वन टू ही केवल आएगा, मतलब जीरो आ सकता है या वन आ सकता है या टू आ सकता है जब किसी पॉजिटिव इंटीजर को थ्री से डिवाइड करेंगे तो। तो इस केस में मतलब जब थ्री से ही डिवाइड किया जा सकता है केवल, मैंने थ्री से ही केवल हम डिवाइड कर रहे हैं, तो नंबर का ये जो नंबर होगी, कोई भी पॉजिटिव इंटीजर होगी, उसका फॉर्म या तो थ्री क्यू होगा, थ्री क्यू तब आएगा जब रिमाइंडर जीरो हो, और थ्री क्यू प्लस वन होगा, या फिर मतलब ये तब होगा जब are is equal to one हो, और एन का जो फॉर्म है वो थ्री क्यू प्लस टू होगा जब आर की वैल्यू टू हो। ये Euclid's Division Lemma से हम कर सकते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा एक बात कि हमने, मैंने यहाँ पर लिखा है इन दिस केस, ऐसा क्यों लिखा मैंने, क्योंकि हमने एन को डिवाइड किया है थ्री से, हम तो फोर से भी डिवाइड कर सकते थे ना। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर एक बात ध्यान से, यदि फोर से डिवाइड करते हैं एन को तब भी मिलेगा क्यू और तभी मिलेगा रिमाइंडर, लेकिन इस केस में जो रिमाइंडर मिलेगा वो zero one and, and two and three, ये तीनों, ये चारों हो सकता है।
और इस केस में जो एन को एक्सप्रेस कर सकते हैं वो हम अलग-अलग तरीके से कर सकते हैं। जैसे कि हम इस एन को रिप्रेजेंट करेंगे इस केस में, मतलब जब when we divide by four we can express n as four q, ठीक है, पहला हो जाएगा four q plus zero, four q plus one, four q plus two and four q plus three. तो ये अदर केस है। ऐसा भी क्वेश्चन मैं दे सकता था कि सो दैट, ऐसा भी दे सकता था कि so that any positive integer is of the form four q, four q plus one, four q plus two, four q plus three, ऐसा भी पूछ सकता है। या फिर फाइव से डिवाइड करने के लिए पूछेगा तो बोलेगा, uh, so that any positive integer is of the form five q और फाइव क्यू प्लस वन और five q five q plus, uh, two और फाइव क्यू प्लस फोर और ऐसे करके। बात समझ में आ रही है? मैंने four q plus three plus four q plus r, four q plus four. यदि सिक्स से पूछेगा तो ठीक वैसे सिमिलरली सिमिलरली आप करते जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का यही कॉन्सेप्ट है और प्रूव करने के लिए आप Euclid's Division Lemma का यूज करोगे। ऐसे बस लिख दोगे यहाँ पर I am dividing n by three four five, जो भी मतलब जैसा कंडीशन रहेगा, जैसा यहाँ पर, अ, फॉर्म दिया रहेगा, यहाँ पर थ्री इंटू समथिंग दिया है, थ्री क्यू प्लस वन दिया है, थ्री क्यू प्लस टू दिया है, तो आप ऑलरेडी समझ जाओगे कि थ्री से थ्री को एन को थ्री से ही डिवाइड करना है। यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, और यदि आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, या फिर आपको और भी एग्जाम्पल्स आपको देखने हैं तो आप यहाँ पर, अ, मैंने प्ले लिस्ट लगा दिया है, आप उस प्ले लिस्ट पर जाकर के सारे एग्जाम्पल्स को स्टडी कर सकते हैं। Thank you so much for watching, bye.